नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ashish shukla और आप देख रहे हैं Deep Knowledge. अभी कुछ दिन पहले मेरे बेटे ने बड़ा खुश होकर बहुत जोश के साथ उसने एक वीडियो शेयर किया जिसमें एक साउथ इंडियन एक्ट्रेस हैं जिन्होंने किसी कॉस्मेटिक कंपनी का क्रीम का, गोरेपन का जो क्रीम बनाया जाता है उसको, उसका ऐड करने से मना कर दिया और करोड़ों रुपए रिजेक्ट कर दिए। तो जो भाई साहब ने वीडियो में बोल रहे थे वो कहते हैं कि वो बहुत महान काम किया और लोग उसकी बड़ी तारीफ़ कर रहे थे कि उस, उस बच्ची का नाम था Sai Pallavi, जो एक्ट्रेस है उसका नाम है Sai Pallavi, और वो एक्सेप्ट करती है कि हमारा, हमारी सुंदरता हमारे बेसिक कलर में है और मैं अपने कलर को ये दिखाऊंगी नहीं कि मैं क्रीम लगा रही हूँ और गोरा हो गया। तो उस बच्चे ने मुझे ये भी पूछा कि साइकोलॉजिकल रीज़न क्या है, क्यों वो छोड़ रही है, क्यों वो करोड़ रुपए छोड़ रही है। ये रीज़न वही रीज़न है जिसकी वजह से ग्रिगोरी पैरलमैन, जानते हैं इनको? आप नहीं जानते होंगे क्योंकि वो भी ऐसे ही इंसान हैं। उन्होंने मैथमेटिक्स का, कहा जाता है धरती पर सबसे अगर बड़ा मैथमेटिशियन कोई है तो ये बंदा है, ग्रिगोरी पैरलमैन। इसने फील्ड अवार्ड, जो मैथमेटिक्स का सबसे बड़ा अवार्ड होता है, उसको लेने से इनकार कर दिया, बल्कि फ़ोन का जवाब ही नहीं देता था वो। ये वही रीज़न है जिसकी वजह से जॉन पॉल सार्त्र या बॉब डिलन ने नोबेल प्राइज़ लेने से मना कर दिया। थोड़ा इमेजिन करिए आप, कृष्ण भगवान बांसुरी बजा रहे हैं और बहुत अच्छा बांसुरी बजा रहे हैं, और फिर कोई आता है उनको बोलता है अरे बजाइए बजाइए, बहुत अच्छी बांसुरी बजा रहे हैं, ये आपके लिए फिल्म फेयर अवार्ड है। कृष्ण नौटंकी बाज नहीं है, वो कोई फिल्म स्टार नहीं है, वो कोई परफॉर्मर नहीं है। इसको समझने के लिए आप एक हमारे वॉरेन बफेट जी की बात समझिए। वो अक्सर कहते हैं हम सब की लाइफ में दो तरह के स्कोर बोर्ड्स होते हैं। स्कोर बोर्ड्स मतलब जिसमें हम अपनी जजमेंट करते हैं। एक तो जिसमें हम बाहर के लोगों के बारे में सोचते हैं, लोग हमको कितना पसंद करते हैं, लोग कितनी इंपॉर्टेंस देते हैं, और ये सारे के सारे अवार्ड्स बाकियों की दी हुई स्कोर कार्ड है। लेकिन इस तरह के लोग, चाहे ये बच्ची Sai Pallavi या कृष्ण या बॉब डिलन या जो भी सचमुच में अपने काम को बहुत गहरे से समझ रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं, उनका इंटरनल स्कोर कार्ड होता है। अभी कुछ दिन पहले जब मैंने अपना ये सीरीज़ चालू किया meditation एक्सपीरियंस, तो पहले मैंने एक वीडियो बनाया और उसके बाद मैंने, मुझे लगा ना ये नहीं कुछ और, फिर उसको छोड़ करके हमने दूसरा वीडियो बनाया। इसमें कोई पब्लिक रिव्यू नहीं था, इसमें कोई फीडबैक नहीं था, कोई लाइक या कमेंट नहीं था। ये अंदर का स्कोर कार्ड होता है। जब आप कोई काम करते हैं तो आपके अंदर से एक क्लैरिटी आती है कि वो सही है कि गलत। हम लोग वो भूल चुके हैं। हम बाहर के लाइक्स, कमेंट्स और लोगों की तारीफ़ों के इतने ज़्यादा मोहताज हो गए हैं, इतने ज़्यादा आदी हो गए हैं, एडिक्ट हो गए हैं कि अंदर का स्कोर कार्ड मिस कर रहे हैं। इस बच्ची ने हमको वही याद दिलाया है। ये आपको ये आपको झकझोरने के लिए है कि जगिए, आप फ्री हैं, आपको इसकी परवाह नहीं करनी है कि लोग क्या कहते हैं। आपको केवल एक ही आदमी को जानना है, एक ही आदमी की परवाह करनी है और वो है आप खुद। नमस्कार।